बदलते मौसम में हर्बल टी पी कर बढ़ाएं इम्यूनिटी, नहीं पड़ेंगे बीमार। ठंड के मौसम में इन हर्बल टी को पीने से बूस्ट होती है इम्यूनिटी। ग्रीन टी का सेवन संक्रामक रोगों से बचाता है, साथ ही मिलते हैं कई लाभ। ठंड के मौसम में कई संक्रमित बीमारियों का खतरा होता है। सर्दियों के आते ही सर्दी जुकाम की समस्या परेशान करने लगती है। इस मौसम में वायरल और इंफेक्शन का खतरा रहता है, जिस वजह से सर्दियों में सेहत को लेकर थोड़ा सजग रहना पड़ता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर होती है वो बीमारियों से सबसे जल्दी प्रभावित होते हैं। इस मौसम में बीमारियों से बचने के लिए सबसे मददगार घरेलू उपाय होते हैं। ऐसे में अगर आपको रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाना है तो साधारण चाय की बजाय दिन में एक दो बार हर्बल टी पिए। इससे पेट की समस्या दूर होगी और इम्यूनिटी भी मजबूत बनेगी। आप इन हर्बल टी को घर में आसानी से बना सकते हैं। तो इस वीडियो में जानिए ऐसी हर्बल टी के बारे में जिनसे इम्यूनिटी मजबूत बनती है। ठंड में पिए ये हर्बल टी। अदरक वाली चाय ठंड के मौसम में तो जरूर सुबह में एक बार पी लेनी चाहिए। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बूस्ट होती है, साथ ही सर्दी जुकाम से भी बचे रहेंगे। इसके पीने से फ्लू, खांसी, जुकाम आदि से बचे रहते हैं। इसके अलावा ये ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर करने और इम्यूनिटी बढ़ाने का भी काम करती है। तुलसी चाय संक्रमित बीमारियों से बचाने में आपकी पूरी मदद करती है। इसे पीने से न सिर्फ आपको सर्दी जुकाम और बदन दर्द में आराम मिलेगा, बल्कि रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल में रखेगा। साथ ही सिरदर्द, सर्दी, खांसी आदि से परेशान रहते हैं या डायबिटीज, चिंता और डिप्रेशन से बचना चाहते हैं तो तुलसी की चाय पिए। तुलसी में एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व होते हैं जो शरीर में किसी तरह के सूजन को कम करने में मदद करते हैं। मोटापा कम करने में भी तुलसी के पत्ते मददगार साबित होते हैं। इससे बॉडी डिटॉक्स होती है और सर्दी जुकाम से बचाव होता है। सर्दियों में जायफल का इस्तेमाल खाने में जरूर करना चाहिए। एक चुटकी जायफल से सर्दी जुकाम की समस्या दूर हो जाती है। आप जायफल टी बनाकर भी इसे पी सकते हैं। इसके लिए एक चुटकी जायफल चूर्ण को उबलते पानी में डाल दे, थोड़ी देर पानी को उबाले और फिर इसे छान कर पी ले। खाना खाने के एक घंटे बाद आप जायफल टी पी सकते हैं। इससे इम्यूनिटी मजबूत बनेगी। गुड़हल टी। लाल रंग का ये फूल किसी चमत्कार से कम नहीं है। गुड़हल के फूल से बनी चाय पीने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है। इससे हार्ट की बीमारियों से बचाव करने में भी मदद मिलती है। गुड़हल की चाय पीने से वजन को भी नियंत्रित करने में मदद मिलती है, साथ ही इससे इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होती है। दालचीनी चाय। इम्यूनिटी मजबूत बनाने के लिए आप रोजाना दालचीनी वाली चाय पिएं। इससे पाचन में सुधार आएगा और मोटापा भी कम होगा। दालचीनी खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है और हार्ट की बीमारियों का खतरा भी कम होता है। सुबह दालचीनी वाली चाय पीने से मेटाबॉलिज्म अच्छा रहता है। सलाह सहित यह सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है या किसी भी तरह के योग चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें। साथ ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए पेज को फॉलो करना ना भूलें।